नमस्कार, संस्किर्ट IES के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है, मेरा नाम है सतनाम सिंग, इस समय हम लोग बरतमान समय में एक जो नया प्रोग्राम हम लोगों ने शुरू किया था, Answer Writing, Skill Development के लिए, उस प्रोग्राम में आज एक नये Question का Evaluation हम लोग यहां पर करेंगे, एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि बरतमान समय में हमने अभी हाल ही में यह कारिकरम शुरू किया है, इसलिए अभी शुरुआत में हम लोग सामान ने प्रशनों को ले रहे हैं, और जैसे जैसे हमारी Capabilities थोड़ी बढ़ती जाएंगी, Answer के Evaluation को देखते हुए, कि Answer का Format किस तरह का होना चाहिए, बैसे बैसे हम लोग आगे Complex Questions को भी लेंगे और उनको Evaluate करेंगे, उनका Format समझाएगे, तो जो आज प्रशन लिया है, यह राजविवस्ता कर्ण से संबंदित है, और यह प्रशन है, भारती समिधान की आत्मा इसकी प्रस्तावना में नहीं थ चर्चा कीजिए, यह प्रस्न है, इस प्रस्न को हम लोग बाद में देखेंगे, पहले हम लोग एक बार समिधान की प्रस्तावना को देख लेते हैं, समिधान की प्रस्तावना को देख लेने से हमारी यह समझ में आ जाएगा कि प्रस्न में जो पूछा गया है, उसका content क्या होना चाहिए भारत का समिधान उद्देशिका उद्देशिका और पस्ताबना एक ही बात है और इंग्लिस में इसको प्रियंबल कहते हैं इसको पढ़ते हैं पहले हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्त्यु संपन समाजबादी पंत निर्पेच लोकतंत्रात मक गंडराजी बनाने के लिए तथा उसके समस्त नाग्रिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनितिक न्याय विचार अभिवेक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंतरता प्रतिस्था और अबसर की समताप्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्त की गरिमा औ इसी 26 नॉंबर 1989 को बिक्कर्म संबत के अनुसार जो तिति रही होगी उसके बारे में लिखा हूआ है तारीक 26 नॉंबर 1989 Perfect को एततद्धवारा इस सम्विधान को अंगीकरत, अधिनेमित और आत्मर्पित करते हैं ये है सम्विधान की प्रस्तावना और सम्विधान की प्रस्तावना में उन राजनेतिक, आर्थिक, नेतिक मूल्यों का शमावेस किया गया है जिन पर हमारे पूरे सम्विधान की आधारशिला टिकी होई ह अब हम लोग प्रश्ण देखते हैं फिर समझेंगे कि इस प्रश्ण के उत्तर का प्रारूप क्या होना चाहिए और उसके बाद हम लोग इस प्रश्ण के उत्तर जो किसी बच्चे ने लिखा है उसका एबल्यूएशन करेंगे पढ़ते हैं इसको भारती सम्विधान की आत्मा इसकी प्रस्तावना में नहीं थै चर्चा कीजिए शुरुवात भूमिका से होनी चाहिए देखते हैं कि इसमें कänger लिखाए किसी बच्चे ने भारती संभिधान प्रस्तावना को पूरे संभिधान की व्याक्ययु या आत्मा कहा जाता है जो यह ilum विधान में उलेखित हम भारत के लोग से अभिप्राया है मैं नहीं समझ पा रहा हूं यह क्या कहना चाहरा है भारतिय समाज के सभी लोगों के शासन को बशी भूत करता है मैं इस लाइन को भी नहीं समझ पा रहा हूं और इससे भी नहीं समझ पा रहा हूं कि यह क्या कहना च चाहिए थी कि भारत के समिधान की पस्ताबना में उन राजनेतिक आर्थिक नेतिक मूल्यों का समावेश किया गया है या लिखा गया है जिन पर भारत के समिधान की आधार सिला ठिकी है और इनी नेतिक मूल्यों के आधार पर समिधान सभा के एक सदत से ठाकुर्दास भारग के स्टेटमेंट का या ठाकुर्दाज भारगव का संदर्व देके यहां पर भूमिका लेखनी चाहिए थी अब आगे देख लेते हैं कि इसमें आगे क्या लिखा है बच्चे ने मुख्य बाड़ी में भूमिका तो मेरे तो समझ में आई नहीं है क्योंकि पहले ही मैंने आप अस्तावना का सुरूप लोक तंत्रात्मक कटिंग की हुई है समाजबाद 42 में समिदान संसूदन साइध यह समझाना चाह रहा हो कि 42 में समिदान संसूदन द्वारा समाजबादी सब्द जो जोड़ा गया था इसी प्रकार से नियाई राजनेतिक समाजिक आर्थे के बाद सही है कि समाजिक आर्थे की चर्चा की गई है और ये बात भी सही है कि लोक तंत्रात्मक समाजबाद पंत निर्पेक्ष जैसे मूल भी समिदान की प्रस्तावना में उल्लेखित हैं तो लिखे तो सही हैं लेकिन कटिंग भी की गई है और बात इस फ़स्ट तरीके से ये बच्चा नहीं लिख पा रहा है नियाय वाली बात भी सही है अगले पेज पर देखते हैं समिदान की प्रस्तावना में सम्मिलित अनिश्रोत समानता स्वतंतरता बंदुता आदिको प्रस्तावना को संभाव और अब्राहम लिंग के अनुशार जनता का जनता के लिए शासन को परिभासित करता है यह मैं नहीं समझ पा रहा हूँ है यह ललका शायद अब्राहम लिंकन की जो परिभासा है डेमोक्रेसी के बारे में लोगतंतर के बारे में कि जनता का जनता द्वारा जनता के लिए शासन उसको लिखना चाह रहा होगा लेकिन ये पूरी तरह से ठीक तरीके से लिख नहीं पाया लोगतंत्र की परिभाशा में तो यहाँ पर अबराहम लिंग नहीं थे वो अबराहम लिंकन थे तो ये तो गलत लिखा हुआ है हम प्रस्तावना से ही संपूर्ण संविधान के निचोड को समझ सकते हैं जो संविधान निर्माताओं का मतैक के और ये सब्द मेरे समझ में नहीं आ रहा है है समझाने के लिए कहीं न कहीं सही सबित है नहीं मेरे समझ में रहा है कि सब्द से ये बच्चा क्या कहना चाह रहा है और पढ़ लेते हैं नीचे प्रस्तावना में संविधान के बेसिस्ट सुरूपों को आदर्स इस्तिति में दर्साती है जो एक प्रारूप को मानब कल्यान को केंदरित इस्थिति को दर्शाता है जो मानब समाज के लिए महत्वपूर्ण है ये केबल भरती के नमबर है कोई ऐसी ठोस बात नहीं कही गई है क्योंकि जो निश्कर्स है वो प्रशन की मांग के अनुरूप नहीं है अब इसमें आजाते हैं कि इस प्रशन जो इसमें लिखा गया है तो सबसे पहले हम लोग फॉर्मेट को समझ लेते हैं एक बार कि इस प्रशन के उत्तर को किस तरीके से लिखा जाना चाहिए था और उसके बाद इस प्रशन के मार्क्स का इबेलवेशन करेंगे इस प्रश्न की भूमिका में बहुत ही संख्षेप में lines को club करते हुए words को club करते हुए बहुत ही संख्षेप में कामा लगाते हुए कम सब्दों में लिखना चाहिए था कि सम्मिधान भारत के सम्मिधान की पस्तावना में उन नैतिक मूल्यों का समावेश किया गया या उन राजनेतिक आर्थिक और नैतिक मूल्यों का समावेश किया गया है जिन पर सम्मिधान की आधार से लट्टी की हुई है और इन नैतिक मूल्यों के आधार पर ही सम्मिधान सबा के सदस से ठाकुर भारगव दास थे एक समिधान सबा के सदस से थे उनों ने ही पहली बार समिधान की पस्ताबना को समिधान की आत्मा कहा था तो ठाकुर दास भारगव का रेफरेंस देके यह लिखना चाहिए था कि समिधान सबा के सदस से ठाकुर दास भारगव ने ही सबसे पहली बार सम्मिधान की प्रस्तावना को सम्मिधान की आत्मा कहा था तो राजनेतिक आर्थिक नेतिक मूल समावेश हैं और पंडित ठारकूर भारगव दास नाम था उनका तो उन्होंने सबसे पहले सम्मिधान की आत्मा कहा था प्रस्तावना को इन दो बातों का reference देके भूमिका को शुरू करना चाहिए था इसके बाद मुख के भाग में एक heading लिख दी जानी चाहिए थी कि संबिधान की जो प्रस्तावना है उसमें बर्णित मूल लिन्यम लिके थे और एक diagram बना लिना चाहिए था कि सक बना मूल लिक पाहिए अर्थरकरी काamentos इन नाउब को अर्थरकरी है किसमें लिक भी, लिका क отметा iliar principle इन जर भीका करेंए कि सक वक करना चाहिए आप लोग देखेंगे कि इस डाइग्राम में उन्ही नैतिक मुल्यों का मैंने वर्णन किया है जो नैतिक मुल्य समिधान की पस्तावना में बढ़नित हैं आप लोग चाहें तो एक बार देख भी सकते हैं संपूर्ण प्रभुत्तु संपन अर्थात संप्रभुता समाजवादी पंत निर्पेक्ष लोकतंतरात्मक गणराज न्याय स्वतंतरता संता और बंधुता इन सारे चीजों की ही चर्चा की गई है समिधान की पस्तावना में तो इन सारे सब्दों को मैंने एक डायग्राम से दिखा दिया अब यहां पर आप लोग देखेंगे कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ सब्दों के माध्यम से समिधान की प्रस्तावना में वर्णित सभी मूल्यों को दिखा दिया गया है इसका आगला स्टेप यह होना चाहिए था कि एक एक दो दो लाइनों में इनको एक्स्प्लेइन कर देना चाहिए था जैसे संप्रभुता लिखा हुआ है इसके बारे में लिख देना चाहिए था इसका आर्थ है कि भारत स्वतंत्र देश है और अपने आंतरिक और बाहि नीतियों में पूरी तरह से स्वतंत्र है किसी अन्य देश का उप्लिवेश नहीं है और भारत के समिधान की शक्ति का पम्केंद्र नाहों किसीके पास जाखे तो बेतन में जहां तक हो सके सामाजेश्य को पंतिन्र पेख्ष का मतलब है कि जो भारत का समिदान है ना तो किसी धर्म को बड़ावा देता है और नही धर्म के आदार पर भेदवाव करता है और यहां पर धर्म को मानने की उसका आचरन करने की सोतन्तृता है लोक तंत्रात्मक है क्योंकि यहां भारत को जो शाषन पद्यति है बहें लोक तंत्रात्मक पद्यति है क्योंकि यहां जनता के द्वारा चुने हुए प्रतनीधियों के माध्यम से शाषन किया जाता है इसी लोक तंत्रात्मक पद्यति को ही अबराहम लिंकन ने जनता द्वा कि एक-एक दो-दो लाइनों में ब्याख्या करके समझा देना चाहिए था कि कौन-कौन से जो मूली बढ़नित है उनका क्या विप्राय है तो इससे मुख्य जो बॉड़ी थी या जो मैंने बताया था आप लोगों को शुरुवात में ही कि कि किसी भी प्रस्ण के उत्तर को ल पूरा हो जाता और उसके बाद जब निश्कर्च लिखना होता तब उसमें लिख दिया जाता कि यही सारे नैतिक मूल्य हैं और इनी नैतिक मूल्यों के अधार पर ही भारत की साशनपंदिति संचालित की जाती है या भारत का समिदान इनी नैतिक मूल्यों के अधार पर अ संबंधी प्राबधान किये गए हैं जो भारत की जंता की आकांग्शाओं की पूर्ति करते हैं इस तरह से इसको कंक्लूड करना चाहिए था तब यह उत्तर अधिक प्रभावी होता है बेहतर उत्तर होता अब यहां पर इस आंसर की एवेलुएशन कर लेते हैं मार्क्स के यह प्रश्ण था 150 वर्ड्स में और इसके लिए 10 नंबर थे तो जो 10 नंबर वाले प्रश्ण होते हैं उनमें किसी भी टेस्ट सीरीज में अधिकतम 5 चंक दिये जाते हैं 50% से उपर मार्किंग नहीं करनी चाहिए किसी भी इंस्टुशन में अगर कोई अच्छी टेस्ट सी यह भी नहीं जाते हैं उसका कारण यह होता है कि UPSC के जबाब मार्क शीट देखेंगे तो GSK पेपर्स में 50% से उपर मार्क एक दो लोगों के ही मिलेंगे जनरली 50% से मार्क कम होते हैं तो UPSC के ही स्टेंडर्ड को फालो करते हुए मार्क को कभी भी 50% को एक्सीड नहीं क सकते हैं और उन पांच नम्बरों का किस तरीके से विभाजन होता है एक बात मैं फिर से बता दे रहा हूं भूमिका के लिए एक मुक्य बात के लिए तीन और निश्कर्ज के लिए एक नमबर दिया जाता है तो यहां पर हम लोगों ने देखा था कि इस प्रश्ण के उत्तर में जो भूमिका लिखी गई है काफी अवेवेस्तित है उसमें कोई भी ऐसी ठोस बात नहीं लिखी गई है उसके अलाबा जो बाकिसे नचना है बह भी इस बस्त नहीं है इसके साथ साथ कुछ ऐसे शब्द लिखे गए हैं कि जो समझ में नहीं आ रहे हैं तो इस हिसाब से देखे तो यह भूमिका बहुत ही कमजोर भूमिका है वैसे तो मैं इसमें और ज्यादा टाइट मार्किंग करता और इसे बहुत काविल भी ना समझता नंबर देने के लेकिन फिर भी मैं अगर इसमें नंबर देना ही चाहूं तो मेरी नजर में पाइंट 5 माक्स दिए जा सकते हैं बच्चे को डिस्करेज़ ना करने के लिए या बच्चे को और थोड़ा बहतर लेखने के लिए मोटिवेट करने के लिए तब इसके नीचले भाग में चलते हैं जहां इसने मुख्य भाग इस प्रस्ण का लिखा है इसने डाइग्राम्स के माध्यम से समझाने की तो कोशिस की है कि लोक, तंत्रात्मक, समाजबाद, पंत, निर्पेक्ष, सामाजिक, राजनेतिक, नियाए या अगले पन्ने पर लिखाता उपर समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्तु आदिकी चर्चा इसने की हुई थी, लेकिन इसने कहीं पे भी इन सब्द का मतलब नहीं समझाया है और इन सब्दों का मतलब ना समझाने से प्रश्न के उत्तर की जो मांग थी उत्तर में बैबात पूरी नहीं हुई है तो इसलिए मैं इसे मुख्य भाग में तीन में से मैं उसे डेड़ नमबर दे सकता हूँ और देखें कि जब हम निस्कर्च पे जाएंगे प्रस्तावना में समिधान के बिसिस्ट सुरूपों की आदर्स इस्थिति में दर्शाती है जो एक प्रारूप को मानब कल्यान को केंद्रित इस्थिति को दर्शाता है जो मानब समाज के लिए बहत पूर्ण है ये निस्कर्च किसी भी काम का नहीं है और निस्कर्च प्रस्ण की मांग के अनुरूप भी नहीं है इसलिए मैं इसमें marks नहीं देना चाहूंगा तो इसमें मैं overall जो मेरे marks होंगे dead number इसका मुख्य भाग का और आधा number था भोमिका का 2 number तो total marks होंगे 2-10 number में से ये बहुत ही strict marking है और strict marking का मतलब यही है कि मैं आप लोगों को इस copy के अनुसार मैं बताना चाहता हूँ कि जो examiner होता है उसकी expectation क्या होती है आपसे किसी अच्छे candidate से किसी अच्छे उत्तर को लिखने के लिए क्या-क्या पेक्षाय होती है उन सब चीजों के बारे में मैं आपसे चर्चा करता हूँ तो यहां पर अगर मैं tight marking करता हूँ इसका मातलब यह नहीं है कि किसी बच्छे को discourage करना है बलकि मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि आप लोग 50% या 55% तक के इसतर के या 55% marks gain करने के इसतर तक के अच्छे उत्तर लिखें यही मेरा यहां पर उद्धेश्य है तो इस प्रश्न के उत्तर में हम लोगों ने समझ लिया था कि बाग के संरचना भी आविवस्ते थे राइटिंग भी क्लियर नहीं है और बाग के संरचना पे बहुत ध्यान देने की जरूरत है बाग के एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड भी नहीं है और बाग के बाद भी नहीं समझा पा रहे है जो भोमिका थी, बैवी कमजोर थी, निसकर्स भी कमजोर है और जो मुक के भाग है उसमें मुल्लेओं के लिए सब्दों को लिखा तो गया है लेकिन उन सब्दों का मतलब नहीं समझाया गया है जिससे बात पूरी तरह से नहीं बन रही है अब इस प्रस्ण के इवेलुएशन के बाद कल हम लोग किसी नए प्रस्ण का इवेलुएशन यहां पर करेंगे धन्यबाद, नमस्कार